नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत। आज हम बात करेंगे जो आपका ग्यारहवीं क्लास के लिए प्रवेश एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है prayas का, तो उसका सिलेबस मैंने आपको बता दिया था। आज हम बात करेंगे इसमें सीटों की संख्या कितनी है। हमारे पास टोटल नौ prayas है, तो टोटल 121 सीट है। तो हम देख लेते हैं कि S T, S C, O B C कितने कितने सीट हैं और कौन-कौन से prayas school में कितने सीट हैं। अभी हम इसमें चर्चा करेंगे फ्रेंड्स। यदि आप हमारे चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि prayas के लिए एकमात्र चैनल जो आपको हर समय अपडेट देते रहता है। चलिए देखिएगा, स्क्रीन पर आपको दिखाया जा रहा है। देखिए, सबसे पहले हम रायपुर की बात करते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए। तो एसटी के लिए यहाँ बालक में आठ सीट रिजर्व है और कन्या में है चौदह सीट। ठीक है, देखिए prayas रायपुर में दो है टोटल, एक prayas गुढ़ियारी और एक है सड्डू। तो बॉयज़ जो है वो सड्डू में पढ़ते हैं और जो गर्ल्स होते हैं वो गुढ़ियारी में पढ़ते हैं। तो गुढ़ियारी में देख रहे हैं आप अनुसूचित जनजाति के लिए चौदह सीट है और सड्डू में बालक के लिए है आठ सीट। ठीक है, वहीं पीवीटीजी की अगर मैं बात करूं तो बालक के लिए केवल एक सीट है और कन्या के लिए आप देखिएगा छः सीट है पीवीटीजी में, है ना। और एक चीज़ और क्लियर कर दूं मैं कि बायोलॉजी और मैथ्स दो ही सब्जेक्ट यहाँ रायपुर के prayas में होता है और उसमें भी जो बालिका है वो बायोलॉजी लेकर पढ़ सकता है और जो बालक है वो मैथ लेकर पढ़ सकता है। उसके आधार पे आपको यहाँ फॉर्म फिल करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे अपन देखते हैं। अनुसूचित जाति के लिए देखिएगा बालक में केवल एक सीट है और कन्या में सात सीट है। वहीं अन्य पिछड़ा वर्ग की अगर मैं बात करूं तो रायपुर में एक भी सीट नहीं है, है ना, ना बालक के लिए ना ही कन्या के लिए, क्योंकि वो हमेशा फुलफिल होता है। सबसे ज़्यादा बच्चे होते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग के, छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा बच्चे हैं इसलिए। लेकिन बहुत ताजुब की बात है कि सामान्य में सीट है हमारे पास। सामान्य में आप देखिएगा बालक के छः सीट हैं, कन्या के तो एक भी सीट नहीं है। तो अच्छी बात है, सामान्य वर्ग में सीट है, छः सीट बहुत होता है, सड्डू में जाके आप पढ़ सकते हैं। तो टोटल अब आप देखेंगे तो टोटल बालक के लिए सोलह सीट और कन्या के लिए सत्ताईस सीट और दोनों मिला के आपका योग हो जाएगा फोर्टी थ्री, तिरालीस सीट रिजर्व है रायपुर में। फिर हम देखते हैं बिलासपुर। तो बिलासपुर में आप केवल आर्ट्स और कॉमर्स ये दो ही सब्जेक्ट वहाँ होता है बेटा, उसके आधार पे आप चॉइस कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए इसमें देखिएगा बालक अनुसूचित जनजाति, तो इसमें 11 सीट है, कन्या के लिए कोई भी सीट नहीं है। वहीं पीवीटीजी में तीन सीट है बालक में, कन्या के लिए कोई भी सीट नहीं है। और अनुसूचित जाति, तो बालक के लिए कोई भी सीट नहीं है और कन्या के लिए एक सीट है। वहीं हम बात करें अन्य पिछड़ा वर्ग में, तो इसमें बालक के लिए आपके पास तीन सीट है और कन्या के लिए एक भी सीट नहीं है। वहीं सामान्य वर्ग में आप देखिएगा बालक के लिए एक सीट है और कन्या के लिए भी एक सीट है। टोटल बालक के लिए 18 सीट बिलासपुर में सारे कैटेगरी मिलाकर, और कन्या के लिए दो सीट है। वहीं महायोग करेंगे तो टोटल 20 सीट हो जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं सरगुजा का। तो सरगुजा में देखिएगा अनुसूचित जनजाति एसटी की बात करेंगे हम, तो इनके लिए तीन सीट रिजर्व है। वहीं आपका पीवीटीजी में देखिएगा बालक तीन सीट और कन्या में दो सीट है। अनुसूचित जाति की अगर मैं बात करूं तो बालक में दो सीट है और कन्या में एक सीट है। वहीं अन्य पिछड़ा वर्ग में अगर बात करें हम तो सरगुजा में बालक के लिए एक भी सीट नहीं है और कन्या के लिए दो सीट है। सामान्य वर्ग में कोई भी सीट नहीं है बालक और कन्या के लिए। तो टोटल ये हो जाता है बालक आठ और कन्या पाँच, आठ पाँच तेरह सीट हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखते हैं दुर्ग, क्योंकि जब भी बात होती है prayas में तो रायपुर के बाद सीधा नंबर आ जाता है दुर्ग का। बाकी मुझे नहीं लगता कि कोई prayas अलग है, सारे prayas में अच्छी पढ़ाइयाँ होती है, पढ़ाई के लिए कोई दिक्कत होगा नहीं आपको। ठीक है, इस बार का आप नीट और जेईई मेंस एडवांस का रिजल्ट आप देख लीजिएगा, है ना। नीट के लिए तो मैंने ऑफिशियल वीडियो डाला हुआ है कि कितने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, कितने बच्चे एमबीबीएस के लिए इस बार सेलेक्ट हो रहे हैं, है ना। तो आप देखिएगा उसको, लगभग 210 करीब बच्चे थे जो सेलेक्ट हो रहे हैं, तो रिजल्ट अच्छा दे रहे हैं ना भाई, तभी तो सेलेक्ट हो रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं अपन दुर्ग में। तो दुर्ग में एसटी के लिए सीट है, बालक के लिए एक, वहीं कन्या के लिए कोई भी सीट नहीं है, पीवीटीजी में भी कोई सीट नहीं है, और आपका एससी के लिए बालक में कोई सीट नहीं है, कन्या में एक सीट है, ओबीसी में आपका बालक के लिए कोई सीट नहीं है और कन्या के लिए एक सीट है ओबीसी में, और आपका सामान्य वर्ग में कोई भी सीट नहीं है। तो देखिएगा कुल हो गया बालक के लिए एक सीट और कन्या के लिए दो सीट, है ना, महायोग हो गया आपका तीन। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं बस्तर। बस्तर में आप देखिएगा बालक एसटी पांच सीट, कन्या के लिए कोई सीट नहीं है। पीवीटीजी में देखिएगा तीन सीट है बालक के लिए, कन्या के लिए कोई भी सीट नहीं है। उसी प्रकार अनुसूचित जाति अर्थात एससी के लिए आप देखिएगा तो बालक में तीन सीट है, कन्या में एक सीट है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए बालक और कन्या दोनों में एक एक सीट है। वहीं सामान्य वर्ग के लिए बालक में पाँच सीट है, कन्या में एक भी सीट नहीं है। ठीक है, तो टोटल जो है बस्तर में बालक के सत्रह सीट और कन्या के दो सीट, टोटल करके महायोग उन्नीस सीट। कांकेर में देखिएगा आप तो कांकेर में एसटी के लिए तीन सीट है बालक में और कन्या के लिए कोई भी सीट नहीं है। वहीं पीवीटीजी में दो सीट है, कन्या के लिए सीट नहीं है। और अनुसूचित जाति में तो कोई भी सीट नहीं है, बालक और कन्या का दोनों फुलफिल होगा। फिर अन्य पिछड़ा वर्ग में अगर देखेंगे हम तो कांकेर में केवल गर्ल्स के लिए दो सीट है, बॉयज़ के लिए एक भी सीट नहीं है। वहीं सामान्य वर्ग की बात करें तो वो भी फुलफिल है। तो टोटल जो है वो बालक की पाँच सीट हुई कांकेर में और कन्या की दो सीट, दोनों मिलाकर सात सीट। नेक्स्ट है आपका कोरबा। कोरबा में आप देखिएगा एसटी के लिए बालक और कन्या दोनों के लिए एक एक सीट है। पीवीटीजी में बालक और कन्या दोनों के लिए दो दो सीट है। वहीं एससी में बालक और कन्या के लिए एक एक सीट है। ओबीसी में देखिएगा बालक के लिए कोई भी सीट नहीं है, लेकिन कन्या के लिए दो सीट है, अच्छी बात है। फिर उसके बाद सामान्य वर्ग में देखिएगा बालक के लिए कोई सीट नहीं है, कन्या के लिए एक सीट है। तो बालक टोटल चार सीट हो जाएंगे और कन्या हो जाएगी सात सीट। तो टोटल दोनों मिलाकर ग्यारह सीट कोरबा में अवेलेबल है अभी हमारे पास। नेक्स्ट है आपका जशपुर। तो जशपुर में आप देखिएगा टोटल जो है वो एसटी में तीन सीट है बालक के लिए, कन्या के लिए आपका देखिएगा एक भी सीट नहीं है। और पीवीटीजी की अगर मैं बात करूं तो बालक के लिए एक सीट है, कन्या के लिए कोई भी सीट नहीं है। एससी में देखिएगा बालक के लिए एक सीट है, कन्या के लिए कोई भी सीट नहीं है। अन्य पिछड़ा वर्ग में तो कोई सीट नहीं है, सामान्य में भी नहीं है। तो टोटल बालक के पाँच सीट हुए और कन्या के एक भी सीट नहीं है यहाँ से। इसका टोटलिंग थोड़ा सा मेरे को गड़बड़ लग रहा है क्योंकि इसमें दिखाया गया है, हम्म, नहीं नहीं ठीक है, हम जशपुर की बात कर रहे थे ना, चलिए ठीक है। आप देख सकते हैं अगर मेरे से कुछ मिस्टेक हो गया तो स्क्रीन पर आपको दिखाया जा रहा है, है ना। तो इस प्रकार आपके पास सीट हो गए। तो आप टोटल यदि करेंगे इन सबको तो 121 सीट अभी प्रयास एंट्रेंस एग्जाम के लिए, class 11th के लिए, ठीक है। इसी में आपको फाइट करना है और भारी भरकम फाइट होने वाला है, है ना। कई बच्चे तो ये सोचेंगे कि यहाँ तो सिर्फ एक सीट है, क्यों भरे हम। देखो भाई, फॉर्म भरने में क्या जा रहा है, फॉर्म भरिए ना, हो सकता है कि आप ही का सिलेक्शन हो जाए।
बाकी जितने बच्चे फॉर्म भरेंगे वे सभी आपसे कम पढ़े लिखे होंगे या आपसे कम ज्ञानी होंगे, तो आपका ही सिलेक्शन होगा। तो फॉर्म आप भरिए, एग्ज़ाम दीजिए, कोई ये बात नहीं होती कि हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। कम से कम आप बाद में ये तो नहीं बोलेंगे कि, कि हमने कंपटीशन किया ही नहीं या कंपटीशन में बैठा ही नहीं। तो भाई कंपटीशन में आप बैठेंगे, हो सकता है कि आपका पढ़ा हुआ क्वेश्चन पूरा आ जाए एग्जाम में और आपका पेपर सबसे अच्छा बने और आपका सिलेक्शन हो जाए, है ना। तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आप ज़रूर एक बार एंट्रेंस एग्जाम दिलाइए। बाकी हम हर एक चीज़ अवेलेबल करा रहे हैं आपको। देखिए यहाँ टिप लिखा हुआ है जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली क्या है कि अभी prayas में बच्चे जो है वो ट्रांसफ़र हो रहे हैं, यहाँ से वहाँ दूसरे prayas में जा रहे हैं, है ना। क्योंकि एक्चुअली हो क्या रहा है वहाँ, उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है, देखिए क्या लिखा है, इन prayas आवासीय विद्यालय के कक्षा 11वीं में अध्ययनरत विद्यार्थियों का संकाय परिवर्तन की ऑनलाइन प्रक्रिया जारी है। उक्त प्रक्रिया के फलस्वरूप रिक्त सीट की संख्या परिवर्तनशील रहेगी। तो अभी क्या हो रहा है कि संकाय परिवर्तन कर रहे हैं बच्चे, है ना। कोई आर्ट्स लेना चाहता है, कोई कॉमर्स लेना चाहता है या कोई और दूसरा सब्जेक्ट लेना चाहता है, तो ऐसा काम यहाँ चल रहा है, ठीक। तो ये प्रक्रिया अभी निरंतर चल रही है। तो जब तक ये कंप्लीट नहीं हो जाता है, है ना, तो बोला नहीं जा सकता है कि कितने सीट में और परिवर्तन हो सकता है। अभी जो आपको दिख रहा है कि भाई इसमें सीट नहीं है, हो सकता है कि अचानक उसमें सीट आ जाए, है ना, तो कुछ भी हो सकता है। इसलिए आप ज़रूर एक बार एग्ज़ाम दिलाइए। एग्ज़ाम देंगे तो आपको समझ आएगा, है ना, क्योंकि अभी बेटा ज़िंदगी में बहुत बड़े बड़े एग्ज़ाम देने हैं, ये बहुत छोटा एग्ज़ाम है, ज़रूर दिलाइए, ठीक है friends. Thank you so much for listening and watching my video. Next video में मिलते हैं हम लोग।